अस्सलाम वालेकुम। Mitosis को समझने से पहले हमें mitosis की इंपॉर्टेंस का पता होना चाहिए, यानी mitosis के यूजेस क्या हैं हमारी बॉडी के अंदर, बाकी living organisms के अंदर mitosis का बेनिफिट क्या होता है। सो mitosis में बेसिकली होता क्या है कि एक सेल से दो identical सेल्स बनते हैं, एक सेल से दो सेल्स बनते हैं जो identical होते हैं, जिनमें chromosome नंबर सेम होता है जो पेरेंट सेल के अंदर था, राइट। सो Importance की तरफ चलते हैं। पहला पॉइंट मैंने लिखा है कि mitosis growth of organisms में हेल्प करता है, यानी ऑर्गेनिज्म जो ग्रो कर रहे होते हैं उसमें ज़ाहिर बात है सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ हो रही है, राइट। सो सेल्स की नंबरिंग कैसे इंक्रीज़ हो रही है? Mitosis के प्रोसेस से इंक्रीज़ हो रही है, और वो सेल्स identical होते हैं। इसकी एक एग्जांपल आप एम्ब्रियो से फीटस को ले लें, यानी जब माँ के पेट के अंदर बच्चे की ग्रोथ हो रही होती है, वो ग्रोथ में क्या हो रहा है, सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ हो रही है, और वो सेल्स की नंबरिंग ज़ाहिर बात है identical सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ करवानी है सेल बॉडी के अंदर, फीटस के अंदर। सो उसकी जो नंबरिंग है वो mitosis के प्रोसेस से इंक्रीज़ हो रही होती है। और इसके अलावा बेबी जब एडल्टहुड तक जाते हैं, हम जब बड़े हो रहे होते हैं, इस सब में सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ हो रही है, और उस नंबरिंग इंक्रीज़ करने में mitosis का रोल है, राइट। सो एडल्टहुड तक जो हम ग्रोथ कर रहे होते हैं, बढ़ रहे होते हैं, इस सब में mitosis का रोल होता है, जितने भी living organisms हैं उनके अंदर अगर हम देखें तो। इसके अलावा सेल रिपेयर, अगर आप एडल्टहुड में पहुंच चुके हैं, अब आप मज़ीद बढ़ नहीं रहे, आपका साइज़ मज़ीद बड़ा नहीं हो रहा, सो वहाँ पर आपकी जो सेल की रिपेयरिंग है, अगर आपको लेट से कोई इंजरी हो चुकी है, चोट लग चुकी है, तो आप देख पा रहे हैं उस चोट वाली जगह पर दोबारा से सेम सेल्स रीअपियर होते हैं और वो चोट वाला जो ज़ख़म है वो वाला एरिया भर जाता है। सो उसमें mitosis यानी सेल डिवाइड होते हैं, जो सेल डिस्ट्रॉय हुए हैं वो दोबारा से बनते रहते हैं mitosis के प्रोसेस से, और हीलिंग का प्रोसेस होता है, राइट। और इसके अलावा अगर आप अपनी स्किन के सेल्स को देख लें तो एपिथेलियल सेल्स कंटिन्यूसली नए बनते रहते हैं, क्योंकि ऊपर वाले सेल्स जो हैं वो रफ़ हो जाते हैं विद टाइम और वो डेड होके गिर जाते हैं, न्यू सेल्स बनते रहते हैं mitosis के प्रोसेस से। आपकी इंटरनल लाइनिंग जैसे इंटेस्टिनल लाइनिंग है, इसके सेल्स कंटिन्यूसली नए बनते रहते हैं, माउथ के अंदर सेल्स बनते रहते हैं। तो डिफरेंट सेल repairing का फंक्शन mitosis की मदद से आपकी बॉडी के अंदर थ्रू आउट द लाइफ होता रहता है। और अगर हम प्लांट्स की बात करें तो वहाँ पर हमें asexual reproduction भी देखने को मिलती है। जैसे सम टाइम कोई बडिंग का प्रोसेस हुआ है और वो बड गिर कर ज़मीन पे गिरा है, वहाँ पर वो पूरा प्लांट बन चुका है mitosis के प्रोसेस। और बाकी भी प्लांट के अंदर asexual reproduction जितनी भी है उसमें ज़्यादा mitosis का रोल होता है। और फिर हम कुछ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म अमीबा को देख लें तो एक सेल अमीबा क्या कर रहा है, एक सेल से दो सेल में जो डिवाइड हो रहा है, बेसिकली वो कॉन्सेप्ट क्या है, वो mitosis ही हो रही होती है, ठीक है। सो, वो होती क्या है, asexual reproduction, यानी अमीबा अपनी नंबरिंग इंक्रीज़ कर रहा है बट mitosis के ज़रिए कर रहा है, तो ये एक टाइप की asexual reproduction आ जाती है। सो, ये कुछ डिफरेंट यूजेस मैंने आपको या इंपॉर्टेंस बता दी mitosis की, ता, ताकि आपका एक इंटरेस्ट बिल्ड हो जाए कि mitosis के यूजेस क्या हैं। ओके, अब हम mitosis के प्रोसेस की तरफ चलते हैं।
जैसे कि मैंने आपको बताया था कि mitosis के चार फेजेस होते हैं, जिसमें एक prophase, दूसरा metaphase, तीसरा anaphase, चौथा telophase एंड then cytokinesis आ जाता है। सो, सबसे पहला जो फेज़ है mitosis का prophase, उसे स्टडी करते हैं। So let's say this phase is prophase, number one phase क्या है? Prophase है, prophase. ओके, सो अगर आपको याद हो मैंने आपको बताया था Interphase के बारे में, यानी कि सेल पहले Interphase से गुजरता है फिर mitosis की तरफ चलता है। सो Interphase का एक फेज़ होता है जिसे एस फेज़ या सिंथेसिस फेज़ कहा जाता है, जिसमें chromosome या DNA की जो क्वांटिटी है वो डबल हो जाती है। chromosome की बात नहीं कर रहा, DNA की क्वांटिटी डबल हो जाती है, यानी DNA रेप्लिकेशन देखने को मिलती है। मैं एग्जांपल के, के लिए आपको बता देता हूँ, यानी सेल के अंदर जो chromosome है वो chromatin की फॉर्म में पड़ा होता है, यानी थ्रेड लाइक फॉर्म में पड़ा होता है, उलझे हुए धागे की तरह, ये थ्रेड की तरह पड़ा होता है, ठीक है। सो एस फेज के अंदर हुआ क्या कि लेट्स से ये एक chromosome का ये DNA था, सो इसका DNA रेप्लिकेट कर, कर गया और ये सेंट्रोमेयर के साथ फिर भी अटैच ही है। सो ये chromosome एक ही है, इसका DNA डबल हो चुका है और ये जो आपस में दो बाजू बने हैं इन्हें सिस्टर क्रोमेटिड्स कहा जाता है, बिकॉज ये identical डीएनए बना है इसके अकॉर्डिंग, राइट। और ये बनना इसलिए ज़रूरी है कि जब nucleus की डिवीजन हो रही हो तो एक हिस्सा एक सेल में चला जाए, दूसरा हिस्सा दूसरे सेल में चला जाए और chromosome नंबर मेंटेन रहे। क्लियर हो गया। सो इस तरीके से chromosome सॉरी DNA की रेप्लिकेशन होती है Interphase के अंदर, बट ये DNA विजिबल नहीं होता। ये DNA विजिबल आपको mitosis के प्रोसेस के अंदर देखने को मिलता है, जिसमें prophase के अंदर ये DNA condense होना शुरू हो जाता है। सो prophase के अंदर जो इवेंट्स होते हैं, यहाँ पर मैंने लिख भी रखे हैं, इन्हें फिर डायग्रामेटिकली देखते हैं। सबसे पहला इवेंट देखते हैं कि prophase के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है ये डिसअपियर होना शुरू हो जाती है। लेट्स से ये एक सेल है, ठीक है, ये साइटोप्लाज्म आ गया और सेल के अंदर nucleus होता है। nucleus काफ़ी मैंने बड़ा ड्रा कर रखा है क्योंकि mitosis में nucleus की डिवीजन है तो nucleus पर हमारा फोकस होगा। सो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आ गई। सो पहला स्टेप क्या होगा prophase के अंदर, nucleus मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट हो जाएगी, डिसअपियर होना शुरू हो जाएगी। सो बेसिकली होता यह है कि ये nucleus मेम्ब्रेन वेसिकल की फॉर्म में बढ़ जाती है और ये वेसिकल साइटोप्लाज्म के अंदर फैल जाते हैं और nucleus मेम्ब्रेन हमें ऐसा लगता है गायब हो चुकी है। बेसिकली ये वेसिकल इधर ही होते हैं क्योंकि जब दोबारा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ने बनना है ये वेसिकल दोबारा से ऑर्गेनाइज होकर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बना देते हैं। सो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या हो रहा है, डिसअपियर हो रही है, डिसइंटीग्रेट हो रही है। क्लियर हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाता है, यानी यहाँ पर आप जानते हैं nucleus के अंदर न्यूक्लियोलस एक स्ट्रक्चर मौजूद होती है जो कि राइबोसोम की असेंबली करवा रही होती है। ये न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाता है क्योंकि इसका काम नहीं है cell division के अंदर, राइट। सो न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाता है। तीसरा पॉइंट ये है, centriole moves to opposite pole and aster shape appear. आप जानते हैं जैसा मैंने आपको बताया था कि सेंट्रियोल्स मौजूद होते हैं, ठीक है, जो कि डुप्लीकेट ऑलरेडी हो चुके थे कौन से स्टेप के अंदर, राइट, एस फेज के अंदर, Interphase के एस फेज के अंदर। और ये जैसे ही डुप्लीकेट हुए थे, अब ये prophase के अंदर ये अपोजिट पोल की तरफ मूव करने लग गए हैं, ठीक है। यानी सेंट्रियोल का एक पेयर इधर रह जाएगा, दूसरा पेयर इधर। सो मैं आई थिंक ऐसे ड्रा करता हूँ, ठीक है। अपोजिट पोल ये वाले बनाता हूँ, ये वाले नहीं बनाता, ठीक है। सो लेट्स से हाँ, ये वाला सेंट्रियोल का जो पेयर है ये यहाँ पर रह चुका है prophase के अंदर, और दूसरा सेंट्रियोल का पेयर यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, ये अपोजिट आ चुके हैं। सो सेंट्रियोल अपोजिट पोल पर मूव कर चुके हैं। और दूसरी बात मैंने लिखी है कि एस्टर शेप अपीयर हो रही है। एस्टर शेप का मतलब क्या है कि सेंट्रियोल जिस रीजन में मौजूद हैं इस रीजन को सेंट्रोसोम कहा जाता है, राइट। सो सेंट्रोसोम में कुछ प्रोटीन्स यानी माइक्रोट्यूब्यूल्स मौजूद होते हैं जो कि ऑर्गेनाइज होकर स्पिंडल फाइबर की शक्ल अख्तियार कर देते हैं, यानी इस एरिया से कुछ स्पिंडल फाइबर्स निकलना शुरू हो जाते हैं और ये स्पिंडल फाइबर्स जब निकलते हैं तो स्टार शेप अपीयरेंस आती है, राइट। तो जब ये स्टार शेप अपीयरेंस आएगी तो स्टार एस्टर वहाँ से निकला है, सो एस्टर एक लुक, एस्टर शेप अपीयरेंस आ रही होती है, सो स्टार शेप लुक आ रही होती है जिसे एस्टर कहा जाता है, राइट। सो फोर्थ पॉइंट आ जाता है prophase के अंदर, chromatin condense and form chromosome. मैंने आपको बताया chromatin की फॉर्म में, अ, DNA मौजूद होता है सेल के अंदर। सो ये chromatin कंडेंस होगा यानी जुड़ना शुरू हो जाएगा आपस में, क्लोज होना शुरू हो जाएगा। सो इस प्रोसेस को कंडेंसेशन बोलेंगे। सो कंडेंस होने के बाद ये chromosome की शक्ल में nucleus के अंदर हमें दिखाई देने लग जाएगा। सो यहाँ पर मैं ड्रा कर लेता हूँ, लेट से दो chromosome हम यहाँ पर ड्रा करते हैं जिनका सिनारियो हम स्टडी करेंगे। वैसे ह्यूमन की बात करें तो 46 chromosome होते हैं, राइट। सो दो chromosome यहाँ पर मैं ड्रा करने लगा। सो chromosome जब कंडेंस होगा तो उसकी शक्ल कुछ इस टाइप की नज़र आएगी, ठीक है। एक chromosome ये आ गया और दूसरा chromosome ये आ गया, क्लियर हो गया। सो chromosome कंडेंस होके नज़र आना शुरू हो चुका है। ये चार स्टेप्स होते हैं prophase के अंदर। मैं आपको रिवाइज कर लेता हूँ। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है वो डिसअपियर होना शुरू हो जाती है, न्यूक्लियोलस भी ख़त्म हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है, और सेंट्रियोल जो हैं वो अपोजिट पोल की तरफ मूव करते हैं, यानी सेंट्रियोल डुप्लीकेट होने के बाद अपोजिट पोल की तरफ मूव करते हैं। एक सेंट्रियोल का पेयर इधर रह गया, एक इधर रह गया, ठीक है, अपोजिट पोल में आ चुके हैं। और इसका बेनिफिट होता है metaphase में हम देखेंगे। और इसके बाद जो chromosome थे वो कंडेंस होकर नज़र आना शुरू हो चुके हैं। सो ये prophase के अंदर कुछ इवेंट्स हैं जो परफॉर्म हो रहे होते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट फेज की तरफ जिसे metaphase कहा जाता है। So this is second phase जिसे क्या कहा जाता है, metaphase.
Metaphase इसे इसलिए कहा जाता है कि इसके अंदर metaphase प्लेट देखने को मिलती है, यानी एक सेंटर में chromosome की अलाइनमेंट देखने को मिलती है। So nuclear membrane completely disappear हो चुका है, ठीक है, न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो चुका है और ये जो सेंट्रियोल, सेंट्रियोल्स हैं ये बिल्कुल अपोजिट पोल के तरफ मूव कर गए हैं। सो यहाँ पर मैं सेंट्रियोल्स को बना देता हूँ, सेंट्रियोल्स बिल्कुल अपोजिट आ चुके हैं एक दूसरे के, क्लियर हो गया। और chromosome फुली कंडेंस हो चुका है, यानी अगर आपने chromosome को देखना है सेल के अंदर तो metaphase बेस्ट टाइम है जिस दौरान आप माइक्रोस्कोप की मदद से आप chromosome को देख सकते हैं, क्योंकि फुली कंडेंस्ड फॉर्म में पड़ा होता है chromosome. सो यहाँ पर chromosome एक metaphase प्लेट बना देता है, राइट। सो metaphase प्लेट का मतलब क्या है कि एक अलाइनमेंट में आ जाता है chromosome. सो अलाइनमेंट में मैं ड्रा करके आपको बताता हूँ। लेट्स से ये chromosome ऐसे आ चुका है, एक chromosome ऐसे आ चुका है, ठीक है, दूसरा chromosome भी बिल्कुल इसकी अलाइनमेंट में आ चुका है। ज़रा सा मैं नीचे ड्रा कर देता हूँ, ये दूसरा chromosome आ गया। सो आप देख पा रहे हैं कि सेंटर में ये chromosome अलाइन हो चुके हैं। सो इस अलाइनमेंट को metaphase प्लेट कहा जाता है। और ये अलाइनमेंट कैसे बनती है? ये अलाइनमेंट बनती है with the help of spindle fibre. So spindle fibres क्या करते हैं, chromosome को सेंटर से पकड़ लेते हैं। सेंटर वाला रीजन chromosome का क्या कहलाता है, सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर के ऊपर कुछ प्रोटीन मौजूद होती हैं जिन्हें काइनेटोकोर कहा जाता है, जो स्पिंडल फाइबर के साथ कनेक्ट हो जाती हैं। सो यहाँ से स्पिंडल फाइबर जो निकली हैं वो इस तरीके से काइनेटोकोर के साथ अटैच होकर सेंटर से chromosome को पकड़ लेंगी। क्लियर हो रही है ये बात? दोनों साइड से, यानी दोनों सेंट्रोसोम वाले रीजन से जो स्पिंडल फाइबर्स निकली हैं वो यहाँ सेंटर से chromosome को पकड़ लेंगी। ये काफ़ी सारी निकलती हैं, यहाँ पर मैं सारी ड्रा नहीं कर सकता, ठीक है। सो इस तरीके से जब स्पिंडल फाइबर ने chromosome को सेंटर से पकड़ लिया तो दोनों ने एक दूसरे, दोनों तरफ से पुल फोर्स लगी है, खींच रही हैं chromosome को, तो chromosome सेंटर में आके अलाइन हो चुका है और metaphase प्लेट बन चुकी है। सो metaphase के अंदर कौन कौन से इवेंट आकर हो रहे हैं? एक तो chromosome फुली कंडेंस होकर क्लियरली विजिबल हो जाता है, दूसरा स्पिंडल फाइबर्स जो हैं वो आकर chromosome को सेंटर से पकड़ लेती हैं, सेंटर में काइनेटोकोर प्रोटीन होती है जहां से पकड़ती हैं, ये मैं अभी आपको बताने वाला हूं, और metaphase प्लेट जिसकी वजह से बन जाती है। सो chromosome की तरफ ज़रा डिटेल में आते हैं। लेट्स से ये मैंने chromosome ड्रा कर रखा है जिसके दो क्रोमेटिड्स हैं, सिस्टर क्रोमेटिड्स क्रोमेटिड्स जो कहलाते हैं। ये जो सेंटर वाला पोर्शन है इसे सेंट्रोमेयर कहा जाता है, और मैंने आपको बताया सेंट्रोमेयर के ऊपर कुछ प्रोटीन्स मौजूद होती हैं जिन्हें काइनेटोकोर कहा जाता है। सो ये जो रेड कलर में मैंने प्रोटीन ड्रा कर रखी है इसे काइनेटोकोर कहा जाता है। काइनेटोकोर की ये खूबी है कि ये काइनेटोकोर प्रोटीन अपने साथ अटैच कर देती है स्पिंडल फाइबर्स को। सो एक साइड से स्पिंडल फाइबर काइनेटोकोर के साथ अटैच हैं, यानी यहाँ पर रेड कलर की प्रोटीन है जिसके साथ ये अटैच हैं, और दूसरी साइड से ये सेंट्रोसोम के साथ या सेंट्रियोल के साथ दूसरी साइड पर अटैच हैं, राइट। सो स्पिंडल फाइबर। और इसके अलावा chromosome के जो दो बाजू हैं वो आपस में एक और प्रोटीन की मदद से अटैच होते हैं जिसे कोहेसन प्रोटीन कहा जाता है। तो आप जब भी हम chromosome ड्रा करते हैं, मैं आपको <laughs> एग्जांपल बता देता हूँ कि जब भी हम chromosome ड्रा करते हैं, हम ऐसे नहीं करते कि chromosome का एक बाजू इधर है, दूसरा इधर है, तीसरा इधर है, ऐसा chromosome आपने नहीं देखा होगा। जब भी हम chromosome ड्रा करते हैं तो हम ऐसा ड्रा करते हैं, यानी इसके दोनों बाजू एक दूसरे के करीब होते हैं। उसकी वजह ये होती है कि ये दोनों बाजू आपस में ज्वाइन हुए होते हैं, जुड़े होते हैं with the help of cohesin protein, right. So ये कोहेसन प्रोटीन इनको आपस में जोड़े रखती है। सो अगर हमने chromosome को सेपरेट करवाना है तो इस कोहेसन प्रोटीन की ब्रेकडाउन करनी पड़ेगी ताकि chromosome के दोनों बाजू सेपरेट हो जाएं और अपोजिट, अपोजिट पोल में मूव कर सकें, राइट। सो ये कॉन्सेप्ट आपने लेना है क्योंकि ये आगे anaphase में यूज़ होगा। सो थर्ड फेज़ जो है हमारे पास वो आ जाता है anaphase, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, this is third phase, anaphase. Clear हो गया। अब anaphase के अंदर जो इवेंट्स होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपने ये नोट करना है कि anaphase के अंदर जो सेंट्रोमेयर है वो स्प्लिट हो जाएगा with the force of spindle fibre, यानी स्पिंडल फाइबर chromosomes को खींच रहे हैं अपोजिट पोल की तरफ। सो इस मद, इस जब पुल फोर्स लगती है तो एक एंजाइम होता है जिसे सेपरेज एंजाइम कहा जाता है। उसका काम क्या होता है, इस कोहेसन प्रोटीन को तोड़ना। सो यहाँ पर कोहेसन प्रोटीन की ब्रेक डाउन करने का काम किसका है, सेपरेज एंजाइम का है। सेपरेज एंजाइम क्या करता है, ब्रेक डाउन करता है इस कोहेसन प्रोटीन की। और ये कोहेसन प्रोटीन जब टूट जाती है तो अब सेंट्रोमेयर से chromosome अलग हो सकता है, राइट। सो सेपरेज प्रोटीन और स्पिंडल फाइबर की फोर्स से chromosome अपार्ट हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, राइट। और chromosome अपोजिट पोल की तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं। सो यहाँ पर जो सिनेरियो है वो मैं ड्रा कर देता हूँ। ये हमारे पास सेंट्रियोल्स के पेयर आ गया, ठीक है, और सेंटर में क्या था, chromosome था जो अरेंज हुआ हुआ था। तो यहाँ पर मैं इसे सेपरेट करवा देता हूँ, सॉरी ये एक आ गया, ये दूसरा आ गया, ये यहाँ पर दूसरा आ गया। सो इसके सेंट्रोमेयर को थोड़ा मैं विजिबल बनाने के लिए रेड कलर से ड्रा कर देता हूँ।
ठीक है। सो हुआ क्या कि स्पिंडल फो-, स्पिंडल फाइबर ने फोर्स लगाई, राइट, स्पिंडल फाइबर्स ने फोर्स लगाई, उस फोर्स का एक स्टिमुलस मिला जिससे सेपरेज एंजाइम एक्टिवेट हो गया, राइट। सेपरेज एंजाइम जैसे ही एक्टिवेट हुआ तो सेपरेज एंजाइम ने कोहेसन प्रोटीन को तोड़ा और ये जो chromosome है ये स्प्लिट करके और अब ये chromosome मूव करेंगे टुवर्ड्स अपोजिट पोल। सो यहाँ पर ये मैकेनिज्म anaphase में यहीं तक होता है। सो, अब ये जो chromosome है ये अपोजिट पोल की तरफ मूव करना शुरू करेंगे और उसमें आपको मैं एक कॉन्सेप्ट दे दूं कि अपोजिट पोल में ये जो स्पिंडल फाइबर्स हैं ये शॉर्ट होती जाएंगी, यानी खींचते जैसे रस्सी को कोई खींचता नहीं है, बट ये जो खींचने वाला प्रोसेस है ये ऐसे नहीं होता, ये ऐसे होता है कि सेंट्रो, सेंट्रोमेयर सॉरी सेंट्रोसोम वाला जो रीजन है वहाँ पर क्या होता है कि माइक्रोट्यूब्यूल्स, क्योंकि स्पिंडल फाइबर माइक्रोट्यूब्यूल से मिलकर बनी हुई हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स की ब्रेकडाउन होती रहती है, सब यूनिट टूटते रहते हैं और स्पिंडल फाइबर शॉर्ट होते रहते हैं, शॉर्ट होते होते ये स्पिंडल फाइबर chromosome को अपोजिट पोल की तरफ खींच देते हैं। सो anaphase के बाद जो लास्ट फेज आ जाता है वो आ जाता है telophase. सो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ फोर्थ फेज कौन सा है, telophase. Telophase में क्या हो रहा है कि कंप्लीटली जो chromosomes हैं कंप्लीट अपोजिट पोल की तरफ ये कंप्लीटली मूव कर चुके हैं, ठीक है। सो यहाँ पर मैं अगेन से वो सिनेरियो क्रिएट करता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि जो chromosomes हैं वो कम्प्लीटली मूव कर चुके हैं अपोजिट पोल की तरफ। जब पुल फोर्स लगती है ना तो बाजू इस तरीके से हो जाते हैं, यानी सेंट्रोमेयर सेंट्रियोल की तरफ ज़्यादा हो जाते हैं और बाजू थोड़े से दूर हो जाते हैं। सो यहाँ पर इस तरीके से अपीयरेंस आ जाती है। सो कम्प्लीटली स्पिंडल फाइबर की पुल फोर्स की वजह से जो chromosome है अपोजिट पोल की तरफ मूव कर गए हैं। अब होता क्या है कि ये अपोजिट पोल की तरफ मूव कर चुके हैं, अब स्पिंडल फाइबर डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो जाते हैं और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दोबारा से अपीयर होना शुरू हो जाती है, यानी जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मौजूद थी वो दोबारा से अपीयर होना शुरू हो जाती है और nucleus के अंदर ये chromosome इनक्लोज होना शुरू हो जाते हैं। क्लियर हो गया। और दोबारा से न्यूक्लियोलस अपीयर होना शुरू हो जाता है और बाकी ऑर्गेनेलीज फंक्शनल होना शुरू हो जाते हैं। सो ये telophase कंप्लीट हो जाता है। सो कम्प्लीटली nucleus बन जाता है। जैसे ही nucleus कंप्लीट तरीके से बन जाता है फिर क्या होता है, फिर होता ये है कि नेक्स्ट स्टेप आ जाता है जिसे साइटोकाइनेसिस बोलते हैं।
साइटोकाइनेसिस। याद रखिए जो mitosis का प्रोसेस है इसे कैरियोकाइनेसिस भी कहा जाता है। सो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस का मतलब क्या होता है? Nucleus की डिवीजन। सो कैरियोकाइनेसिस का प्रोसेस जैसे ही कंप्लीट होता है सेल के अंदर साइटोप्लाज्म की डिवीजन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। अब हुआ क्या कि यहाँ पर एक nucleus कंप्लीट तरीके से बन चुका है, दूसरा nucleus भी कंप्लीट तरीके से बन चुका है और दोनों nucleus के अंदर chromosome आ चुके हैं। ठीक है, chromosome यहाँ पर मौजूद हैं। तो अब होता यह है कि साइटोप्लाज्म के दरमियान में एक्टिन प्रोटीन, याद रखिए जिन्हें माइक्रोफिलामेंट भी कहा जाता है, एक्टिन प्रोटीन बनना शुरू हो जाती हैं और ये एक्टिन प्रोटीन सेंटर से मतलब इस तरीके से बनती हैं कि ये ऐसे दबाना शुरू कर देती हैं सेल को सेंटर से, साइटोप्लाज्म को सेंटर से खींचना शुरू कर देती हैं। ठीक है, जैसे ये, जैसे आप एक बैलून के ऊपर रबर बैंड लपेट देते हैं ना, उसी तरीके से बैलून दो हिस्सों में सेपरेट होता हुआ हमें नज़र आता है। सो इसी तरीके से सेल को ये एक्टिन प्रोटीन ऐसे दरमियान से दबाना शुरू कर देती हैं, एक फरो अपीयरेंस आ जाती है और करते करते पॉप आउट होकर दो सेल अलग हो जाते हैं। क्लियर हो गया। सो एक सेल से दो सेल बन जाते हैं। Cell divides into two, cell divides into two, cell दो में तकसीम हो जाता है और यहाँ पर mitosis का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। बेसिकली mitosis का प्रोसेस telophase पर कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट फेज़ जो आ जाता है वो साइटोकाइनेसिस अलग एक फेज़ होता है, सो जिसकी मदद से सेल कम्प्लीटली दो में डिवाइड हो जाता है। और आपने देखा कि सेल के अंदर जो chromosome नंबर है वो सेम रहा है। ठीक है, सो यानी सेल से पहले जो chromosome नंबर सेल के अंदर मौजूद था वो भी इसी फॉर्म में मौजूद था। ठीक है, इसी फॉर्म में मौजूद था। हुआ क्या था कि एस फेज़ के अंदर उसकी DNA की जो है वो रेप्लिकेशन हुई थी और दूसरा बाजू बन चुका था जिसे हमने सिस्टर chromatin कहा था। सो शुरू में ऐसा था और बाद में सिस्टर chromatin बना था। फिर दोबारा से जब सेपरेट हुआ तो हर सेल के अंदर उसी तरीके से chromosome की नंबरिंग आ चुकी है।